विधान सबाचुनावों की जहां सभी 119 सीटों पर मतदान के साथ ही पांच राज्यों में विधान सबाचुनाव का शोर थम गया है अब सबकी नजरे टिकी हुई है 3 दिसंबर पर यानि कि आने वाली चुनावी नतीजों पर सभी पार्टियां अपनी अपनी जीत का दावा कर रही है लेकिन आगामी रविवार को तस्वीर साफ हो जाएगी कि जनता ने किसको सत्ता सौपी है और किसे बेदखल किया है वहीं आखरी चरण में गुरुबार को तेलंगाना में मतदान हुआ जहां युवाओं, मुजर्गों और महिलाओं के साथ साथ दिगज हस्तियों ने भी बढ़ चड़ कर हिस्सा लिया प्रदेश की सभी 119 सीटों पर मतदान के साथ ही 2290 उमीद्वारों की किस्मत EVM में कैद हो गई मुकाबला त्रिकोणी है लेकिन जीत को लेकर सभी पार्टियों के अपने अपने दावे है और वही पांच राज्यों में मतदान के बाद अब घुरुवार शामपो एक्जिट पोल के प्रणाम भी आ गई बात सबसे पहले मध्यप्रदेश की करें तो मध्यप्रदेश 230 सदसे विधान सभाप पर आये विभिन एक्जिट पोल में भाजपा को बढ़त मिलती हुई नजर आ रही है तो वहीं कॉंग्रेस भी सत्ता संगर्ष में काफी करीब है वही अगर बात राजिस्तान की करें तो राजिस्तान की 200 सीटों में से 1999 पर चुनाफ हुए थे विभिन एक्जिट पोल में भाजपा को बढ़त वहां भी मिल रही है तो वहीं कॉंग्रेस पर चड़ती हुई नजर आ रही है और अगर बात की जाए 36 गड़की तो विभिन एक्जिट पोल में कॉंग्रेस को फिर से सत्ता की नजदीक बताया लिया है वही भाजपा सत्ता संघर्ष में थोड़ा पीछे इसमें नजर आ रही है तिलंगाना की अगर बात करें तो यहां पर आए विभिन एक्जिट पोल राजजे में सत्ता परिवर्तन के संकेत दे रहे हैं एक्जिट पोल के अनुसार कॉंग्रेस को सत्ता मिल सकती है तो बियरेस उससे थोड़ा सा पीछे नजर आ रही है वही मिज़ुरूम के अगर बात करें तो वहां पर आए विभिन एक्जिट पोल में MNF को सबसे ज़्यादा सीटे मिल रही है तो वहीं आपको बता दे कि ZPM दूसरे नंबर पर नजर आ रही है इसके लबाब पांच राज्यों के चुनाव सभी दलों ने अपने अपने दावे किये हैं और चुनाव की समापती के बाद मतदान के बाद वे सर्विक्षन यानि के एक्जिट पोल ने भी जनता की राये अब बता दी है हाला कि जनता ने असल में किस पर भरोसा किया है ये तो आने वाली 3 दिसंबर को ही साफ हो पाएगा हाला कि इसके लिए बेस अपनी से इंतिजार हम सभी लोग कर रहे हैं कि आखिर जनता ने किसको चुना है पाँच राज्यों में विधान सबाद चुनावों के बाद तीन दिसम्बर को आने वाले हैदरोबाद से हमारे समवादा था राजेश राज जादा जौनकारी के साथ जुड़ चुके है राजेश सूप्रभाद आप से सबसे पहले जानना चाहूंगे कि तेलंगाना में सबसे आखरी में मतदान हुआ और मतदान सफलता पूरवक हुआ अब जो है सबकी निगाहे टिकी हुई है मतगणना पे कि किस तरीके से जो चुनाव के नतीज़ आएंगे एक्जेट पोल हमारे सामने है और जिस तरी किसे कहा जा रहा था कि ये तरी कोडिये मुकाबला है तो अभी किस तरीके की तस्वीर जो है वो नजर आ रही है देखिए कल देर शाम तक भाबना हम एलेक्शन कमिशन पर जम्य हुए थे हलाकि बकाइदा प्रेस कंफरेंस तो नहीं हुई लेकिन जो देर रात जो जानकारी मिल पाई की जो चुनाव आयोग यहां का जो हैदराबाद का है उसने जो आंकड़े जाड़ी किये हैं उसके मुताविक सतर फीजदी का आंकड़ा जो है वो छूलिया है मदान का और ऐसे में एक सतोस अंतोस जनक तस्वीर जो है वो उभर कर सामने आती है क्योंकि हमेशा से यह देखा जाता था कि तिलंगाना में या खासकर हैदराबाद और इंजगिंज के जो इलाके हैं यहां पर मदाता अप दिखाई पड़ रही थी लेकिन दोफर जो जो दिन ऊपर चरता गया त्यों त्यों हम कहा सकते हैं कि मदाताओं की भीड उमरने लगी और मदाताओं ने जम कर मदान भी किया और रही बात सियासी मिजाज की सियासी समिकरण की तो निश्चित तौर पर जो एक्जिट पोल क नतीजे सामने दिखाई पड़ रहे हैं वो कही न कहीं नफा और नुकसान की सियासत को भी बया करते हैं यहाँ पर 10 साल से केसियार जो है सत्ता में जमे हुए थे और कहीं जमे हुए हैं कहीं जो एंटी इंकम्बेंसी भी एक चीज होती है जो लगतार सत्ता में रहने के बा खासकर परिवारबाद बंशबाद को लेकर भष्टाचार को लेकर केसीयार को घेरने की कोशिस की बहुत कुछ दारोमदार जो है वो निर्भर करेगा अलफसंख्यक मतों के गोलबंदी पर बिल्कुल जो बोटर है उनका उनके मतों में जो बिखराव है वो बिखराव तो कहीं न कहीं मैंने कल भी कहा था कि कई बार तिलंगाना में इतिहास जो है कई बार मिथक तूटते और बनते हुए नजर आएंगे ये कल हम अपने लाइब के दौरान हमने कहा था अब देखना होगा कि एकजिट पोल के नतीजे कितना बास्तविक स्वरूप लेते हैं या देखने वाली बात होगी बैरहाल तिलंगाना की सियासत एक दिल्चस्प मोर पर है और अल्पसंक्यक मतों के बिखराव का जो भुक्सान है वो सत्ताधारी पार्टी को उठाना पर सकता है ओ वैसी जी जी राजिश इस तरीके से एकजिट पोल आने से पहले लगातार ये कहा जा रहा था कि तेलंगाना में को यह मुकाबला है लेकिन आप कहिना कहीं दो ही पार्टियों में मुख्य मुकाबला देखने को मिल रहा है नेशी तोर पर भारती जन्ता पार्टी ने OBC मुख्य मंत्री की घोशना की थी लेकिन जैसा यहां पर मदाताओं से हमने जब बात की तो उन्होंने साब तोर पर कहा कि थोड़ी इसमें देर हो गई हलाकि भारती जन्ता पार्टी ने विधानसभा के चुनाओं में सिर्फ उनको साथ फीजदी बोट आये थे एक बिधानसभा सीटों पर उन्हें जित काम्याबी हाथ लगी थी बाद के दिनों में दो उपचुनाओं जो हुए उस उपचुनाओं में बीजेपी को चुनाओं जितने में काम्याबी मिली जो नगर निकाई के चुनाओं थे उसमें बीजेपी ने अच्छा परफॉर्म किया उससे उत्साहित होकर कहीं न कहीं इस बार एडी चोटी का जोर लगाने की बीजेपी ने कोशिस की लेकिन जो मद्दाताओं का साथ तोर पर कहना था कि कई तरह की हम कह सकते हैं कि कॉंग्रस के इंट्री मारने के बाद यहां की सियास में इंट्री मारने के बाद मुकाबले को त्रिकोडात्मक बनाने की निश्ची तोर पर कोशिस की गई थी और बीजेपी ने अपने कारकरमों के जरिए रोडशो के जरिए प्रधामंत्री के कारकरमों के जरिए या पाटी ने जो एरी चोटी का जोर लगाया एक दमदार उ और सियासत में जब तक आखरी मत गिन ना लिया जाए और क्रिकेट में जब तक आखरी बॉल फेक ना दी जाए तब तक सब कुछ संभब है क्रिकेट और सियासत ऐसी चीज है जहां पर सब कुछ संभब रहता है अंतिम दम तक तो देखना होगा जो एकजिट पोल के नतीजे ह आखरी सोरूप बास्तबिक सोरूप लेते हैं या नहीं लेते हैं या देखने वाली बात होगी कई बार एकजिट पोल के नतीजे सही भी होते हैं echtlt जङए किघर बहुते हैं और कईभार गलत के बीच में भी कृतिका दिखाई पड़ते तो हमें थोड़ा इंतजार करना पड या फिर कॉंग्रेस अपने पुराने गढ़ में एक बार फिर दमदार उपस्ति दर्ज करा पाएगी या भारती जंता पार्टी मुकाबले को तुरकोना बनाने में कितना सफल हो पाई है या सब कुछ तस्वीर साफ हो पाएगा रमिवार को बिल्कुल राजेश तो तीन देसंबर को जो तस्वीर है वो बिल्कुल साफ हो जाएगी कि केसी आर जो है सरकार वापसी लेती है या फिर सत्ता परिवर्तन होता है फिलहाल मैं आपसे यह जानना चाहूंगी कि चुनाव आयो की क्या तयारिया है क्योंकि सुरक्षा के कड़े इंतिजाम किये गए होंगे परसो का ही दिन है एक दिन रहै गया है तो तेलंगाना में किस तरीके से अभी सुरक्षा के इंतिजाम किये गए है परद样 को tänब करें देखिए अगर हम पोलिंग की बात करें तो पोलिंग के दोरान हमने देखा कि अरसेनिक बलों की टुकरिया तमाम मद्दान केंद्रों पर तैनाद थी और कोई परिंदा भी जमीन से लेकर आस्मान तक पर न मार सके इसका पूरा ख्याल चुनावाय उगन रखा था तेलंगाना पुलिस की सैकरो टुकरिया थी और अरसेनिक बलों की टुकरिया जो थी वो तैनाद थी तो जब मद्दान के दोरान चप्पे चप्पे पर अरसेनिक बलों की टुकरिया और तेलंगाना पुलिस ने नजर रखी तो निशित तोर पर जो मतगन्ना का काम है उस मतग उग्रबाद की चपेट में रहे हैं उन इलाकों में कल भी हमने देखा कि मद्दान का काम चार बजे तक पूरा करा लिया गया और शाम में 106 सीटों पर पांच बजे तक मद्दान हुआ और चार बजे तक तेरह जो विधान समाचेतर थे वहां पर मद्दान हुआ जो सिम्मभ मद्दान केंद्रों पर जिस तरीके से पिंक बूत, मॉडल बूत बड़ा कर दिब्यांगों के लिए बिसेश विवस्ता करने के बाद हमने देखा कि चपे चपे पर नजर रखी गई तो मद्दगन्ना के लिए भी कही न कहीं चुनावायों की विवस्ता बिलकुल मजबू और चुनावायों की जो तैयारियां हैं वो बिलकुल फूल प्रूफ है। बहुत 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 शुक्रिया।